अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? Document Control और Construction के अंदर specification या टेक्निकल specification किसको कहते हैं? कोई भी मटेरियल साइट पे जब यूज़ करना होता है तो Contractor अपनी मर्ज़ी से वो मटेरियल साइट पे यूज़ नहीं कर सकता। हमेशा Consultant और डिज़ाइनर जब भी कॉन्ट्रैक्ट फाइनलाइज हो जाता है तो आईएफसी ड्राइंग के साथ, बीओक्यू के साथ हमेशा specification देते हैं और वो specification जो साइट पे मटेरियल यूज़ होना होता है उसके बारे में होती हैं। IFC drawing mean issued for construction और BOQ bill of quantities, इनके बारे में मैं अलग से इंशाल्लाह वीडियो बनाऊंगा और आपको उनके बारे में भी आ, कोशिश करूंगा कि बता दूं। लेकिन आज का मेरा टॉपिक है specification. कोई भी मटेरियल साइट पे जब यूज़ होता है तो उस, उसको यूज़ करने से पहले specification उसकी चेक की जाती है और ये specification हमेशा Consultant, Client या बाज़ औक़ात एक थर्ड पार्टी डिज़ाइनर होता है जो कि प्रोवाइड करता है। specification का जो फॉर्मेट होता है उसके ऊपर हर एक मटेरियल, फॉर एग्जांपल साइट के ऊपर अगर आपने कोई सरिया यूज़ करना है, इवन कोई स्विच यूज़ करना है, कोई पाइप यूज़ करना है, तो हर एक चीज़ की specification रहती है। आ, मिसाल के तौर पर आप ले लें कि किसी टॉयलेट के अंदर आपने कोई पाइप यूज़ करना है तो उस पाइप की specification भी आपको दी जाएगी, उसको लिखा जाएगा कि उसका रेडियस क्या होगा, उसकी थिकनेस क्या होगी, कौन सा मटेरियल उसका लिए यूज़ होगा, एमएस मटेरियल होगा या एसएस का मटेरियल होगा या प्लास्टिक का पाइप होगा, या प्लास्टिक है तो उसके अंदर भी बहुत सारी किस्में हैं। तो इस तरह से ये सारी की सारी specification एक पेपर के ऊपर लिख के दी जाती है। साइट पे कोई स्विच यूज़ होना हो, सीमेंट यूज़ होना हो, सरिया यूज़ होना हो, ब्लॉक यूज़ होने हो, कोई भी चीज़ यूज़ होनी हो, उस हर एक एक आइटम की बाकायदा specification Consultant की तरफ से दी जाती है। उसके बाद Contractor क्या करता है कि उस specification के लिहाज से सप्लायर को चूज़ करता है, मैन्युफैक्चरर को चूज़ करता है और फिर Material Submittal बना के Consultant से अप्रूव करवाता है। और अगर मटेरियल अप्रूव हो जाए as per technical data sheet तो फिर वो प्रोसीड कर सकता है। अब specification की कितनी किस्में होती हैं, आ, ये डिपेंड करता है किसी भी प्रोजेक्ट के साइज़ के ऊपर, रिक्वायरमेंट के ऊपर। नॉर्मली इसकी पाँच छः बुक्स होती हैं। इनमें से आर्किटेक्चरल specification जो कि आर्किटेक्चर से मुतल्लिक होते हैं, उसके अलावा प्लम्बिंग के specification, एचवीएसी जो एसी सिस्टम है उसके मुता, उसके मुतल्लिक, आईटी के specification, इंटीरियर डिज़ाइन के specification, electrical specification, mechanical specification. तो इस लिहाज से पाँच छः बुक्स होती हैं। आ, अगर तो बहुत बड़ी बिल्डिंग है तो ज़ाहिर है उसका वो बुक्स भी उतनी बड़ी होती हैं। तो ये एक पैकेज होता है जो कि Consultant की तरफ से दिया हो जाता है। इनके ऊपर हर specification का एक अलग से कोड और रेफरेंस नंबर होता है। और जब भी कोई कम्युनिकेशन करनी हो, फॉर एग्जांपल कोई आ, चीज़ ऐसी है जो कि Contractor को ये समझ में नहीं आ रही, तो वो उसका रेफरेंस से लेटर या कम्युनिकेट करेगा क्लाइंट के साथ या Consultant के साथ। एक और रूल होता है कि specification की चीज़ अगर मार्केट से अवेलेबल नहीं होती तो उस सूरत में कॉन्ट्रैक्ट Contractor क्या करता है, तो उस सूरत में रूल ये होता है कि जो चीज़ स्पेसिफाई की गई होती है उससे ऊपर वाले दर्जे की तो यूज़ कर सकता है, निचले दर्जे की नहीं। फॉर एग्जांपल अगर फाइव मिलीमीटर का पाइप है, फाइव मिलीमीटर थिकनेस का पाइप है, वो मार्केट से अवेलेबल नहीं है, then he can use the 7 millimeter or 6 millimeter, but he cannot use, uh, 4 millimeter or below of that specification. Another thing also, he has to take approval from the client, consultant or designer, whoever is involved in that project. So this is called specification or technical specification in document control or construction. Hopefully you like my video. Thank you for watching. Allah Hafiz.